बजट को लेकर केंद्रीय मंत्री Satish Chandra Dubey ने भी Jantantra TV से खास बातचीत करते हुए क्या कुछ कहा इस बजट को लेकर, यह भी आपको सुनवाते हैं।
हमारे साथ बातचीत करने के लिए है केंद्रीय मंत्री Satish Chandra Dubey जी। सर, बिहार को काफी ज्यादा सौगात इस बजट में मिली है और ऐसा लग रहा है कि बिहार वाले शायद खुश हैं इस बार।
मतलब बिहार के लोगों को मिलना भी चाहिए। बिहार के लोग बम बम है, पूरा खुशी का इजहार कर रहा है, आ, तो ज़रूरी भी चीज़ है, क्योंकि बिहार जब झारखंड से बंटवारा हुआ तो बिहार के पास आय का स्रोत बहुत नहीं बचा और उसमें राजगीर कहिए, बक्सर कहिए, गया कहिए, नालंदा कहिए या सीतामढ़ी, दरभंगा कहिए, मिथिलांचल कहिए, सब प्राकृतिक का दिया हुआ जगह है। और यहाँ अगर रोड कनेक्टिविटी बेहतर होगा, आवागमन बेहतर होगा, तो पर्यटक आएंगे तो आय का स्रोत बढ़ेगा। अगर बढ़िया हॉस्पिटल बनेगा तो लोग बाहर दिखाने के लिए नहीं जाएगा। एयरपोर्ट अच्छा अच्छा खुलेगा, सब कोई चाहता है कि हम एयरपोर्ट से हवाई यात्रा अधिक से अधिक करें। तो सबके लिए समाहित किया गया बजट, खास करके किसानों के लिए सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास वाला बजट है।
वहीं दूसरी तरफ अगर हम माइल्स की बात करें तो देखिए आपका वो मंत्रालय भी है और उसमें भी प्रावधान देखा गया बजट में।
हाँ, बिल्कुल देखना चाहिए, बहुत महत्वपूर्ण विभाग है। धरती से जितना भी खनिज निकलने वाला है सब खनन में आता है और ज़रूरी चीज़ है, उस पर भी फोकस किया गया है।
वहीं दूसरी तरफ विपक्ष के तमाम नेता हों, पार्टियां हों, सब तंज कस रहे हैं। अगर आरजेडी की बात करें तो उसने भी कह दिया ना दशा है ना दिशा है इस बजट की।
देखिए, आरजेडी वाले लोगों को तो बोलने का आ, कुछ भी बोल सकते हैं, क्योंकि जब जब उनको सत्ता मिली है तो बिहार की जनता हो या केंद्र की जनता हो, रेलवे में अगर मौका मिला मंत्री बनने का तो नौकरी के बदला ज़मीन लिया गया, और बिहार में मुख्यमंत्री बनने का मौका मिला तो अलकतरा घोटाला से लेके पशुपालन घोटाला किया लोग। आज बेहतर काम कर रहे हैं लोग, तो बिहार सरकार बेहतर काम कर रही है, बढ़िया बजट मिला है, तो उनको तकलीफ हो रही है कि मेरी राजनीति की दुकानें बंद होने की उम्मीद है।
चलिए धन्यवाद। तो देखिए यहाँ पर Satish Chandra Dubey को सुन रहे थे जो कि देखिए केंद्रीय राज्य मंत्री हैं और जिनका कहना है कि देखिए जो बजट आया है बिहार वालों को उससे रोजगार भी मिलेगा और बिहार बिहार का इससे डेवलपमेंट भी अच्छा होगा। कैमरा पर्सन योगेंद्र के साथ आंचल यादव, Jantantra TV, दिल्ली।